हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं satish art gallery और मैं हूं सतीश। आज के एपिसोड में हम पेड़ों की drawing करके देखेंगे। सबसे पहले ट्रीज़ या पेड़ों की drawing करने के लिए आपको पेड़ों को देख के ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है। आपके आसपास कई तरह के पेड़ होंगे जिन्हें देखकर आप drawing कर सकते हैं। पिछले एपिसोड में आप लोगों ने drawing बेसिक्स के बारे में जाना, ऑब्जेक्ट drawing हमने किया था पिछले वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको पेड़ों की drawing करके दिखाऊंगा कि किस तरह से अलग अलग प्रकार के पेड़ हम कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। पेड़ का तना जो है नीचे की ओर काफ़ी मोटा होता है। जैसे जैसे पेड़ की ऊंचाई की तरफ जाएंगे हम, उसकी शाखाएं जो है पतली होती जाती हैं और उसमें हमको टहनियाँ ड्रॉ करना है। इस तरीके से देखिए जैसे मैं कर रहा हूँ। पेड़ों की शाखाओं से पेड़ों की बहुत सारी टहनियाँ आप इस तरह से ड्रॉ ड्रॉ कीजिए। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं जब बिगिनर या आप बिगिनर हैं drawing में तो बच्चों की सिंपल drawing कॉपी आप खरीद लीजिए और सिंपल पेंसिल्स जो फोर बी सीरीज़ की पेंसिल्स हैं या अलग अलग सीरीज़ की पेंसिल्स भी यूज़ कर सकते हैं। मैं पेंसिल भी अप्सरा की सिंपल पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ। इस तरीके से देखिए पेड़ की जड़ों को भी थोड़ा सा ड्रॉ कर देते हैं। उसके बाद पेपर स्टम्प की सहायता से मैं पेंसिल की स्ट्रोक्स को स्मच कर देता हूँ। आप किसी भी सीरीज की पेंसिल इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फोर बी पेंसिल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रह होती है। ये एक नॉर्मल पेंसिल है, कहा जाए एक मीडियम रेंज की पेंसिल है, मीडियम ग्रेड की, तो ये ज़्यादा टूटती भी नहीं है, इसलिए फोर बी पेंसिल काफ़ी अच्छी होती है drawing के लिए। देखिए मैंने बहुत सारी टहनियाँ पेड़ की, एक पेड़ से मैंने ड्रॉ करते हुए बहुत सारी टहनियाँ निकाल दी हैं।
पेड़ों की पत्तियों को बनाने के लिए आप, चूँकि पेड़ हमसे काफ़ी दूर है, <coughs> इस तरह से जब हम पेड़ की drawing करते हैं जो कि किसी लैंडस्केप में या नेचर drawing में पेड़ हमसे काफ़ी दूर होते हैं, इसलिए पेड़ों की पत्तियों को हम ज़्यादा डिटेल नहीं कर पाते हैं। तो पेड़ों की पत्तियों को किस तरह से ड्रॉ करना है इसको ध्यान से देखिए आप। ये सरफेस एरिया में मैंने पेड़ों की जड़ और आ, सरफेस पे उसकी हल्की सी परछाई ड्रॉ कर दी है। अब पेड़ों की पत्तियों को देखिए किस तरह से ड्रॉ करना है। पत्ती की तरह फील आना चाहिए आपको, बहुत ज़्यादा डिटेल में पत्ती बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार से जो पत्ती वाला एरिया है उसको हम शेडिंग कर लेते हैं। ये देखिए, मैं पेंसिल को पूरी तरह से तिरछा पकड़ रहा हूँ पीछे से। कुछ और टहनियाँ मैं ड्रॉ कर देता हूँ। जितने एरिया में आपको पत्ती पत्तियाँ बनानी है या पत्तियों को दिखानी है उस एरिया को आपको शेडिंग करनी होगी। इस तरह से देखिए, मैं पेड़ के ऊपर वाले एरिया में टेक्सचर दे रहा हूँ, जिससे पेड़ों के ऊपर पत्तियाँ लगी होनी फील हो रही है। इस तरीके से देखिए पूरी तरह आपको पत्ती वाला जो पेड़ का एरिया है उसको आपको शेडिंग करनी है। पेपर स्टम्प का यूज करके मैं पेड़ों की पत्तियों वाले जो एरियाज़ हैं उनको मैं ब्लेंड कर देता हूँ।
ये देखिए हमारा पेड़ एक साधारण सिंपल सा हमारा ट्री यहाँ पे बन के तैयार है। इसी प्रकार हम कुछ और अलग प्रकार के पेड़ों की drawing सीखते हैं। इसी प्रकार कुछ और तरह के पेड़ों की drawing हम करते हैं। हर तरह के पेड़ों की drawing करने का प्रयास करिए। नेक्स्ट मैं एक नारियल का पेड़ ड्रॉ करके दिखाता हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा इसलिए मैं वीडियोस को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ। कोई भी drawing करने से पहले ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है। आप किसी भी सब्जेक्ट की drawing कर रहे हैं तो सबसे पहले आप अपने सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज रखनी चाहिए या उसके लिए थोड़ा सा प्री प्लान कर लीजिए जिस चीज़ की आप drawing करना चाहते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, जिससे आप आने वाली वीडियोस को आसानी से देख सकें। इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इस चैनल पर मैंने बहुत सारे टाइम लैप्स वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, लेकिन मुझे लगा कि टाइम लैप्स वीडियो के थ्रू आप सीख नहीं पाएंगे। और बहुत सारे सोशल मीडिया पेजेस में मैंने देखा कि आप में से बहुत सारे लोग हैं जो drawing करने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन प्रॉपर गाइडेंस और प्रॉपर वे में जानकारी नहीं होने के कारण वो ठीक तरह से ड्रॉ नहीं कर पाते हैं। सो, इसीलिए मैं ये ट्यूटोरियल वीडियोस अब आपके पास लेकर आ रहा हूँ। इन वीडियोस के माध्यम से आप स्टेप बाय स्टेप काफ़ी सारी चीज़ें सीख पाएंगे। जो बिगिनर हैं, जो थोड़ा मोड़ा इसमें पैशनेट हैं, या उनको भी हेल्प मिल सकती है मेरे वीडियोस से। आगे कुछ अलग तरह के पेड़ मैं बना के आपको दिखाता हूँ, जैसे कि केले का पेड़। केले का पेड़ कैसा होता है थोड़ा सा एब्जॉर्ब करके हम देखते हैं और केले का पेड़ ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं।
सिंपली आप पेड़ों को ऑब्जर्व करिए और उनकी drawing करने की कोशिश करिए। जैसे केले का पेड़ किस तरह का होता है, उसकी पत्तियां कैसी होती हैं, उसमें बहुत सारे ब्रांचेस नहीं होते हैं, तो हम केले का पेड़ इस तरह से ड्रॉ करते हैं। जैसे जैसे मेरे वीडियोस के एपिसोड्स आगे बढ़ते जाएंगे, हम एट प्रेजेंट हम काफ़ी बेसिक लेवल की drawing करना सीख रहे हैं। जैसे जैसे एपिसोड्स आगे बढ़ते जाएंगे हम हम एडवांस्ड लेवल तक जाएंगे। इस चैनल के वीडियोस में आप एट प्रेजेंट जो देख रहे हैं उसको फॉलो करते हुए आप डेली प्रैक्टिस करिए घर पर। बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर आधा या एक घंटा प्रैक्टिस करते हैं वो सफिशेंट है। और प्रेजेंटली काफ़ी सारे स्कूल कॉलेजेस के स्टूडेंट्स के क्लास भी नहीं हो पा रहे हैं, स्कूल कॉलेज भी बंद है काफ़ी हद तक। तो अब घर पर रहकर जो पैशनेट हैं, जिन जिनकी हॉबी है drawing करना, वो इस चैनल के थ्रू अपनी drawing को काफ़ी हद तक इम्प्रूव कर पाएंगे। जनरली आर्ट कॉलेजेस में जाकर सीखना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं होता है। जो लोग पैशनेट होते हैं या जो जिनकी हॉबी होती है आर्ट में, फील्ड में कुछ करना या drawing या painting करना, तो उन लोगों के लिए इस तरह से जो ट्यूटोरियल्स वीडियो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं। अगर वो स्टेप बाय स्टेप वीडियोस को देखें और उसको फॉलो करते हुए आप अपना प्रैक्टिस जारी रखें तो काफ़ी हद तक वो अपने drawing को, painting को इम्प्रूव कर सकते हैं। कई लोगों का ये मानना होता है कि काफ़ी अच्छे महंगे टूल्स से या कॉस्टली मटेरियल से ही अच्छे drawing बन सकते हैं, इफ़ेक्टिव drawing drawing हम बना सकते हैं। तो ऐसा नहीं है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सिंपल जो टूल्स आपके पास अवेलेबल हैं उनको किस तरह से यूज़ कर पा रहे हैं आप। आपके पास अगर पेंसिल्स के सेट नहीं हैं तो आप एक या दो पेंसिल को ही यूज़ करके आप लाइट या डार्क कर सकते हैं।
जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे मैं आपको drawing टूल्स के बारे में ही कभी इंटायर वीडियो बनाकर आपको दिखा दूंगा कि किस तरह से drawing मटेरियल्स और टूल्स टूल्स का यूज़ किया जाता है। कुछ और अलग तरीके का पेड़ हम बनाकर देखते हैं। आज का वीडियो पूरा ट्री drawing पर ही बेस्ड है कि ट्रीज़, अलग अलग तरह के ट्रीज़ हम कैसे ड्रॉ कर पाते हैं या कैसे ड्रॉ करते हैं। इस तरह से शंकुनुमा वृक्ष आपने देखा होगा। शंकुनुमा ट्री जो होता है जनरली जो पहाड़ी इलाकों में या बर्फीले इलाकों में दिखाई देते हैं। देखिए इस तरह से शंकुदार जो ट्री होता है उसकी drawing कैसे बनाई जाती है। सारी चीज़ें पेंसिल की यूज़ पर डिपेंड करता है। आप <coughs> अलग अलग तरीके का इफ़ेक्ट आपको किस तरह से आप पा सकते हैं। देखिए मैंने अभी तक जितने भी तरह के ट्रीज़ बनाए हैं या ट्रीज़ ड्रॉ किए हैं उनमें केवल एक ही पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ मैं, बहुत सारा पेंसिल का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। इस तरीके से देखिए एक ट्री नुमा आकृति हम कैसे तैयार करते हैं। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, या कोई सजेशन हो आपकी तरफ से तो भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो मैं अपने वीडियोस में और इम्प्रूवमेंट लाने की कोशिश करूंगा, जिससे आप काफ़ी इजी तरीके से आप और कम टाइम में आप इफ़ेक्टिव drawing बना सकें और मेरे साथ साथ सीख सकें। I hope आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए मेरे साथ। और इस एपिसोड में बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you so much.